को के सो अमारा नेक्स्ट क्वेश्चिन है फुटी तो कंस्ट्रक्ट रेक्टेंगल विद्धी हेल्प ओफ इस तु अनिकॉल साइट बिंग इवन सो दिसाइट आप 5 सेंटीमिटर एंड 8 सेंटीमिटर सो रेक्टेंगल का एक बेसिक नीड होता है कि उसके जो सभी साइट से वो स्क्वेर के दगारा 90 डिगरी होते है लेकिन उसके जो दो मेंस एक साइट रहता है वह मेशाँ से डिफरेंट रहेंगा यह अगर यह तो यह भी ए रहेंगा यह अगर बी है तो यह भी बी रहेंगा तो मैं क्वेश्चन नंबर 14 के वही करना है और समय में दो साइट दिये दो दो लेंध दिये साइट के 5 सेंटीमिटर और 8 सेंटीमिटर तो यहां पर पर स्क्वेर कैसा है सिर्फ थोड़ा सा चेंग आएंगा इसमें यह पहले हमको लेंद लेना तो लेंद आम बड़ी लेंद से लेते हैं 8 सेंटीमिटर या फिर extend कर लेते लाएं क्योंकि exactly 8 cm तो लेना ही है हमें लेकिन क्योंकि हमें extra perpendicular बनाने के लिए भी लगेंगा तो यहां पर लेते हैं 8 की marking कर लेते हैं अब मैंने यह extra length इसके लिए क्योंकि हमें perpendicular चाहिए तो परपेंड़कुल में पहले दोनों तरफ आर्क देना रहते हैं यह मैंने आर्क दिए फिर मैंने आर्क से extra length ली और एक आर्क बनाया फिर दूसरे cutting आर्क से मैंने ग्रोजड आर्क बनाया ठीक है और मैंने यहां से एक स्ट्रेट लाइन वह क्रोज़को करता हुए एक्स्टेंड कर दोनों यह नहीं पता है कि 4C पर गित्ता हों और मैंने अंदाजे से एक्जेक्ली जित्ता उपर जासके तो उट्ता पर लिए सेम थिंग मैं बी के साथ भी करूंगा कटिंग आर्क दोनों तरफ फिर एक लेंट जो मुर्देन हाफ रहेंगी एक कर ऐसका क्रोग डार, और इसको मैं एक्स्टेंड कर दों ठीक है अब जैसे स्क्वार में कैसा था कि हम साइट से ही लेंथ लेके उसको कट कर दें रहते लेकिन रेक्टांगल में ऐसा नहींकर सकते है था में IMP स्केल से ही मेजरमेंट लेना पड़ेंगा तो यह 5 cm लेंगे आप स्केल के तुरू 5 cm के वह तो 5 cm में बली है अब मैं पॉइंट B से एककट लूँगा और सेम पॉइंट A से एककट लूँगा अब यह मेरा डिस्टेंस 55 हो चुका है दोनों कर रहा और अब मैं यह दोनों पॉइंट को जोइंट कर दूँगा अब रेक्टेंगल में गरता है कि अगर यह 8 है तो य इसको मेरा रेक्टेंगल था या यह उसलिए दिटेते हैं और सेकेंड चीज हमको चेक कर रही है कि यह एंगल से यह है कि नहीं होके कि भी 90 डिग्री है है I सभी एंगल 270ग इडिय रेक्टैंगल सही है सका kullis हमेब क्वेट्टेंगल एडी लेंद्थ उत्व ऊएंट मेरी ॵ् लैंद एड संटिमेटर और यह साइड वं यत संटिम्ल झाल झाल